मुख्याद करता मुख्यमंत्री विहार शेतीश कुमार जी का स्वागत अभिनंदर पुष्मगुच और प्रतीक चिन वहेट कर उनका अभिनंदर करें और इस शांका आप करता द्वनी से जोड़ाय तालियों के साथ स्वागत करें हमारे आदर्नी जिला पदाधिकादी मुहोदे अभिनंदन न रहे हैं मानिने मुख्यमंत्री मुहोदे का खुब सुरत प्रतीक चिन के द्वारा पुष्मगुच प्रतीक चिन वहेट कर करें कुष्मगुच प्रतीक चिन वहेट करें कुष्मगुच प्रतीक चिन वहेट करें कुष्मगुच प्रतीक चिन वहेट करें celebrating enlightenment at the site of the Buddha's enlightenment which is the center of knowledge किन की और चपयादन वहादना गलिच्च, no कुँआ आलो घाविदो अनूतरो वुरी साहा कुँआ बुद बागावाकावकावा निस्वाकावाव। भगावता दांगो संठीको अकारिको एपासिछ बुद बागावा कुआ दूसा वकासंगो नयाहाव। बगवादो सांवाकसांगो यदिदाचाता ए पुरिसयुकानि आता पुरिसभोगाला ए सभापाउ नईयो नईयो दाकिनयो अंजले करणियो अता नपरू पराद पुरिसभोफ-चल-पो, टेण उल्साचाता पिर्शो सांग journals खाकिन को किundee cid मत वादो्ट, झाले की लिए भाद करो को œon और होड़ार, फोड़र देगामार, फोड़र अगीर फोड़र् पॉबॉपॉ एरॉन डूस भीस्थिंट बिहार, मिस्टरनिलटेश कुमार की रिएक इंपॉड़ार अफोड़की देगार। मारे मानी ने मुप्रमंत्री महोडे को जोर्दार तालियों के साथ इश्छन का स्वागत कीजिए यह सभी हमारे कलाकार श्री लंका मैंनमार से आएंगे और अब मैंनमार से हमारे कलाकार जोंने हुआएंगे कोब सूरत परिधारों में हमाने श्री नंका की तलाकार इंकी प्रस्तुती आप देखेंगे सांस्कुतिक कारिक्रूप की दौरार Followed by Myanmar Cultural Truth वहाथी खुबसूरत श्री जब हमारे कलाकार मानिये अतिथियों को वहाँ का स्मितिचिन देद करती ही वहाथी खुबसूरत साईये स्मितिचिन है आप देख सकती ही The Vietnamese Cultural Truth और मैं एक और ग्रुप है जो स्मितिचिन भेट करें और उसके बाद इंडोनेशिया के कलाकार खुबसूरत पेंटिग है आप देख सकते ही स्मितिचिन स्वरूप खुबसूरत स्मितिचिन ये अग बस्रम भेट की जानी है माने ले मक्यमत्री महादे को Thank you so much Indonesia के आइस्ट Cultural Truth from Indonesia Presenting Mementos to the Honorable Chief Minister of Bihar Thank you, thank you so much Thanks a lot Please proceed All of May मानिनी अतितियों की द्वारा बीटी अंसी के सोजन्य से अब करीब आठ से दस कंट्री से पहली बार इस बार दस कंट्री से लोग पार्सिपेट कर रहे हैं बहुत महस्तों में और इसमें कुछ कंट्री जैसे के इंडोनेशिया कंबोडिया जो पहली बार पार्सिपेट कर रहे हैं यह तीन दिवसी आयोज पॉंग दिया जाता है। पहले तिन ग्यान यात्रा कायोजन आड़ेटी किया जाचेका जो डुंगेश्वरी से बोद गया महाबोधी मंदिर में किया जाता है। समारिका का विधिवत विमोचन मारिणी मुख्यमंत्री मोहदे के करकम्रू द्वारा। जी हाँ बहुत महाबोध से संबंधिर समारिका का प्रकाशन किया लिया है। परेचन विभाग विहार सरकार और जिला प्रसाशन गया की तरफ से जिसका नुकारपड विमोचन। बीच में अनेकों बार ऐसे दौर आएं जबकि इसको खंडित करने की कोशिस हुई है लेकिन देखिए ये चीज ऐसी है बोध गया जिसने भगवान गुद्ध को ज्यान प्रदान किया इस चीज को विनस्ट करना किसी के लिए संभाव नहीं है फिर से नए सिरे से ये बोध गया है जिस्तिकार से खिल गया है तो मुझे पूरा विस्वास है कि विभिन देशों से जो आए हुए है बहुत दो धर्मा वलंबी सब लोगों का मैं स्वागत करता हूँ का विनंदन करता हूँ और उनको इतना ही मैं स्वस्त करूंगा कि आप जब बोध गया आईए या बिहार आईए तो आपको तनिक भी आपके मन में हसास नहीं होना चाहिए आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए आपके मन का जो हिसास होना चाहिए वो फ्रेम का हिसास होना चाहिए यह हम चाहते हैं और इस बहुत मौटसब के अवसद पर हम इसके माध्यम से सब लोगों से यही कहेंगे सिर्फ जो यहां उपस्तित हैं उनसे नहीं और खास करके बिहार में है हम बिहार के लोगों को और देश के लोगों को कहेंगे कि आपस में भाईचारा का भाव रखना सबसे जरूरी है समाज में सांती का बातावरूं बनाना बहुत जरूरी है आपस में प्रेम और सदभावना का बाता बना कर रखना जरूरी है और ऐसा ही करिएगा तब आगे बढ़िएगा समाज को आगे बढ़ाईएगा तो इन ही सब्दों के साथ मैं इस बहुत महुत सब के अफसर पर जितने लोग उपस्थित हुए हैं इस देश से और दूसरे से मैं उन सब का अभिनंदन करता हूं और जितने कलाका यहां उपस्थित हुए हैं मैं उन सब लोगों का अभिनंदन करता हूं स्वागत करता हूं परियटन विभाठ जिला प्रिशासन और बोध गया टेम्पूल मैनेजमेंट कमीटी को विशेश पौर पर इस आयोजन के यह मैं उन्हें बढ़ाई देता हूं इनी सब्दों के साथ कि अज़े श्यारा प्राची महा बोधी मंदिर समुची मानब चाती को शंती परस्पर प्रेम एवं अध्यात्मित्ता का संदेश देता है देश्वी देश से आसंग के बौध अनुयाई भिक्षुजन एवं बौध धर में अस्ता रखने वाले अनित परटक भगवान बुद्ध की इस विशार प्रतिमा का यहां दर्शन करने आते हैं बौध को देविज्ञान का प्रकाश हुआ था और वो राजकुमार सिधार्थ से भगवान बुद्ध बन गए थे आंतराश्कियर सभागिता के साथ बहुत महसों के आवजन के बुद्ध गारंट समारों में मैं सभी महानुगों का आर्दिक अभिनंदन करता हूँ बोध गया की इसी पवित्र धर्ती पर इसाफुरों 531 में सिधार्थ को बोधिभूत के नीचे घ्रान के प्राप्ट के हुई थी तथावे बगवान बुद्ध के नाम से विश्व विख्यात हुए परिटन वभाग विहार की इसी हित्यासिक धरोहर को व्यापक रूप से परचारी करते हुए कहीं कारेकर्म रम्जोदनाई चलाता है परिटन वभाग ने जिलाब शासन के सयोग से इस महुष्यों को आतराश्टिय सुरूप के तहट इंडोनेशिया, म्यानमार, वियतनाम, भुतान, लाओस, स्रिलंका, इत्यादी देशों के कहीं ठाकिप्राफ एवं गन्मान्य कलाका एवं सास्कृतिक दल अपनी अपनी कलाका प्रजर्शन इस बहुत महुष्यों के तीन दिन के दोरान करेंगे विशेश काईदे के लिए उनके काईदे कुषलता को देखते हुए, इनोंने किराना की दुकान खोली है, फत्यपूर की रहनेवाली है पर्हतिया देवी जी इनकी भी किराना की दुकान है, फतेपुर ब्लॉक की रहने वाली है समीला खातूर कडी देवी, जो अंडे की दुकान चलाती है, फतेपुर ब्लॉक की रहने वाली है कडी देवी इतने संख्या में लोग यहां बैठे हैं इतने बाद मुनाकी देवी इनके भी किरानी की दुकान है वजीर गंज ब्लॉक की रहने वाली है मुनाकी देवी उर्मिला देवी बकडी पालग का काम करती है वजीर गंज की रहने वाली है वजीर गज़ ब्लॉग की उर्मिला देवी, मीना देवी जो श्रिंगार प्रसाधनकास दुकान चलाती है वजीर गज़ की रहने वाली है और मीना देवी श्रिंगार से संबंधित दुकान खुणी रही है और मुन्डी देवी इनकी भी किराना की दुकान है वजीर गज़ की रहने वाली है सभी का बहुत बहुत आवहार कि लगभग 69 योजनाओं का उद्खाटन और 146 योजनाओं का शिला नियास कुल राशी 365.24 करोर रुपे की है और विमिन योजनाओं से संबंधित कई सारी योजनाओं जिसमें उन्सट योजनाओं का उद्खाटन योजनाओं का शिला नियास आज की इस अफसर पर बहुत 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 अबहुत हमारी शांस्वितिक और अध्यात्मिक निराशक को आगे बढ़ाने के धिरिष्टि से इसको आरंग किया गया था लेकिन धीरे धीरे इसके समवर्धन के लिए इसको लोक प्रिये बनाने के लिए अन्य बहुत सारे कारकरम भी इसमें जोड़े गए और आज इस लिए है कि अन्य दूसरे लास्टों से कई कलाकार समुव यहां आये हुए हैं यह हमलों के लिए गौरब का विशा है और यह सब इसके विकास में जो मानिय मुखमत्री जी की गहरीय विरूची है खास करके महुसर्ण के सवाल में यह उसका प्रिणाम है आज पूरे मगत को सम्मान बढ़ा है और आगे भी आपकी किर्बा से इस तरह क्या सम्मान शेत्र को मिलता रहेगा श्रीमती दम्यंदी देवी जी याँ उपस्तित अन्य सभी जन प्रत्रिधी गन सम्मानित नेता गन सम्मानित साथियों मंच पर उपस्तित मगत प्रबंडल की आयुक्त सूसरी टी एन बिंदेश्वरी जी परेटन विभाग बहुत महुत सब के आयोजन में पूर्व के वर्सों में भी मैं भाग लेता रहा हूँ और इस बार मुझे कुसी है हर साल फरबरी महीने में इसका आयोजन होता था तो पिछले बार जब इस पर बाच्छी तुई चर्चा हुई तो हमने एक सुझाव दिया था कि पूजा अवधी में इसका आयोजन करिये ताकि अधिक से अधिक सरथ धालू भी इस कारिक्रम में हिस्सा ले सके और मुझे खुसी है कि सुझाव को सुईकार करके जो निगमा पूजा का ये अवसर है ठीक उसी बीच में इसका आयोजन किया गया है 11-13 जनवरी के बीच में तब ये बड़ी कुसी की बात है और अभी हम गये थे महावोधी मंदेर तो वहाँ जो जानकारी मिली कि आठ से दस अजार सरथ धालू निरंतर यहाँ पूजा करने हो रुपस्ति थे तो ये निगमा पूजा के अवसर पर इसका आयोजन शुरू हुआ है बड़ी कुसी की बात है और हम चाहेंगे कि इसी तरह से इस अवधी में ही इसका आयोजन आप करें ताकि और लोग भी इसमें सामिल हो और इसका आनंद उठा सकें ये जो बहुत महुत सब का आयोजन है या सिर्फ एक सांकेतिक कारिक्रम नहीं है इसको एक अंतरास्टिय सुरूप प्रदान करने की कुसी सुई है और मुझे कुसी है इसमें बहुत हद तक सफलता मिली और इसका आयोजन राच्य सरकार के प्रेटन व्युहाग के द्वारा किया जाता है उसमें जिला प्रशासन की भूमिका होती है और बहुत बड़ी भूमिका होती है बोध गया टेम्पूल मैनेजमेंट कमीटी की निरंतर बोध गया में आते रहते हैं और जो बोध गया टेम्पूल मैनेजमेंट कमीटी है उसके सेकरेटरी के साथ निरंतर उनलोगों का संबाब जारी रहता है तो एक इनका जो संपर्क है विभिन देसों के कलाकारों से विभिन देसों के स्रधाल्णों से तो उसके चलते प्रेरीत किया गया आने देशों के कलाकारों को भी और पिछले कई वर्सों से खास करके जहां तक मुझे याद है 2012 से ये स्वरूप हुआ जब हुम सरकार में आये थे 2005 में उसके बाद से जब यहां आते थे तो उस सबें जो बहुत महुत सब का कारिक्रम होता था वो लगता था कि एक सांकेतिक कारिक्रम है बहुत महुत सब का आयोजन हो रहा है अंठानवे में तै किया सरकार ने तो एक आयोजन होता है बहुत महुत सब का लेकिन उसमें उस प्रकार की बात नहीं थी जब उसका नाम देते हैं बहुत जो महुतसा तो भगवान बुद्ध के क्या विचारत है और उनका विचारत दुनिया में किस प्रकार से फैला रही है और सिधार्थ से भगवान बुद्ध बने जब उनको यहां उनका इलाइटिन हुआ उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई यहां के बोधी ब्रिक्ष के निकार और इस स्थल का जो महत्तों है सिद्धार्थ के रूप में जब थे भगवान बुद्ध तुन्हों ने बहुत प्रयाप्ति किया सब जगर ज्ञान प्राप्ति के पहले मिराज गिर गए लेकिन यहां आने पर घ्ञान प्राप्ति उनकी हुई और इसके बाद सबसे पहला उप्देश देने के लिए गए वो सारना अनेक स्थलों पर उप्देश दिया और फिर राजिगिर में गृद्ध कूट परवत पर उनका कितना उप्देश हुआ बारा वरसों तक वहां निवास किया वो तो इस सब को मालूम है लेकिन जो भगवान बुद्ध का विचार है जो उनका संदेश है प्रेम का, सांती का, अहिंसा का जो संदेश है और जब भगवान बुद्ध उप्देश देते थे तो याद जो बात हो रही है कि एक बहुत लोगों का तो बहुत धर्म के प्रती जो आस्था है तो एक आस्थावान के रूप में सामिल होते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका एप्रोच, जिनकी सोच वैज्ञानिक है, साइंटिफिक है और जो परंपावन दलाई लामा जी हैं जो हमेशा इस बात को कहते हैं ये जो साइंटिफिक रूप है, इसको ठीक डंग से प्रचारित करना चाहिए और भगवान बुद्ध, अपने सरद्धागों के समक्ष जब बोलते थे तब वे कहते थे कि देखो मैं जो बोल रहा हूँ, उसी को मान लेना क्योंकि मैं बोल रहा हूँ, वह आवस्यक नहीं है मैं जो बोल रहा हूँ, उस पर अपने दिमाग से सोचो और तुम को यह लगे कि यह सही है तो इस बात को मानो और इस बात को आगे बढ़ाओ तो यही है वैज्ञानिक रूप यही है साइंटिफिक अप्रोच बहुत लोग दो जो सरदालू होते हैं आस्थावान होते हैं वो भी कोई बुरी चीज नहीं है लेगिन जो बहुत धर्म के पती में बहुत धर्म में जो यह सो साइंटिफिक स्वरूप है उसका वो भी अपने आप बहुत महत पुर्ण इसे जो बहुत महत सब का अंतरास्टिय स्वरूप है यह जो भगवान बुद्ध का संदेश है उसी को लोगों तक पहुचाने के लिए और आस देखिए कितनी बड़ी संख्या में भगवान बुद्ध को मानने वाले लोग है ज्यांति प्राप्ति तो उनको यहां हुई लेकिन आप ज़रा देखिए कितने देशों में बहुत धर्म को लोगों ने अपनाया और आज भी कितनी बड़ी संख्या में विभिन देशों में लोग बहुत धर्मा मलंबी हैं पहले महाबोधी मंदिर में लोग जाते थे एक ही रास्ता था जाने का वही रास्ता था निकलने का इसके चलते काफी लोगों को परिसानी होते थे और उसके चारों तरफ उस तरह का घेरा नहीं था जो इस पर बॉंब ब्लास्ट करने के लिए घुस गया था तो कोई भी कहीं से उच्छल कर इसमें आ सकता था तो इन सब चीजों को देखा गया और इसके बाद महाबोधी मंदिर के सुरक्षा के दरिश्की कौन से उसके एक एक पहलू को गौर कर अब काम किया गया और उस दिसा में काम हुआ अब किस तरह से उसका सौंदरी करन भी हुआ है और अब कितनी बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं और वो पूजा अर्चना कर रहे हैं यहां तो इस इन सब चीजों पर हम लोगों ने ध्यान देने की कोशिश की है और पर यह आने के लिए इसका एप्रोच ठीक होना चाहिए सड़के ठीक पननी चाहिए और भगवान बुद्ध से संबंदित सारी चीजों को देखना चाहिए जितने अनिस्थल है सब चीजों को देखा जा रहा है कितना रोपवे बनाने की बात हम लोग सोच रहे है और उनसे सब चीजों पर काम किया जा रहा है इसलिए अब मुझे बड़ी खुसी है कि आविस रूप में इसका आयोजन किया जा रहा है तो सब तरफ से जो भी आवसकता है और बोध गया के स्वरूप को और बहतर बनाने के लिए अब पहले से सोच लिए कैसा माहौल दीखता था आज कितने structure बन रहे हैं अब लोग इतनी बड़ी संख्या में आ रहे हैं कि अब आयोजो विशिस्त स्थल है इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर महाबोधी culture center इस्थापित करने का दिरने लिया है और वो culture center का दिर्मान होगा वो अद्भुत होगा उस पर काम शुरू हो गया है 13 एकड़ की जमीन पर काम शुरू हो गया है और उस पर 145 करोड रुपे की लागत से वो काम प्रारवन कर दिया गया उसका कारियारम भी हम करने आ गये हैं यहाँ और उसी दिन उसके बारे में था कि 18 वहीने में बनकर तयार होगा तो जो भवन निर्मान विहाग हमारा है उसके तरफ से वो काम प्रारवन किया गया है तो हमने उसी दिन उसे वाइदा ले लिया और उन लोगों ने मुझे आस्वस्त कर दिया कि वो 2020 के मार्च महीने में जो बिहार दिवस है 22 मार्च 2020 वो तब तक बनकर तयार हो जाएगा और हमने कहा कि अगर बिहार दिवस के अफसर तक आप बना देते हैं तो बड़ी खुशी होगी कि 2020 के बाद मार्च के बाद कितनी बड़ी संख्या में लोग आते हैं आप अक्टूबर से लेकर मार्च तक कितनी बड़ी संख्या में लोग आते हैं कई तरह के कारिक्रम आयुजित करना चाहते हैं तो कल्चर सेंटर है वो कन्वेंशन सेंटर भी हो कितने तरह का लोग कॉन्फरेंस करना चाहें और यहां सिरक पुजा की बात नहीं है जो भगवान बुद्ध का विचार है उस पर निरंतर चर्चा होनी चाहिए और वो बहुत जुरूरी है और दुनिया में जो एक तक्राव का वातावरंग बना है आज दुनिया के किसी हिस्से में चले जाईए सिर्फ आपस में टक्राव का महौल बनता चला जा रहा है यह कोई हमलों के मुल्की ही बात नहीं सब जगह तो यह जो टक्राव का महौल है इससे छुटकारा दिलाना होगा और तभी पृत्वी को हम बचा सकते और जब तक परियावरन पर ध्यान नहीं देंगे और हम अपने सुभाव पर ध्यान नहीं देंगे अगर इस तरह से समाज में टक्राव का महौल रहेगा तो बहुत आगे तक चलना संभव नहीं होगा इसलिए जो नालंदा विष्विद्याले का रिवाईवल हो रहा और जब वो बनना सुरू हुआ हम लोगों ने एक प्रस्ताव रखा जिसको स्विकार किया उन लोगों ने भी हमने कहा कि इसमें कंफ्लिक्ट रिजोल्यूसन सेंटर बनना चाहिए यानि कई प्रकार के कंफ्लिक्ट दुनिया में हो रहे हैं उसको रिजोल्ब करने का ये सेंटर होना चाहिए नालंदा महावियार ही नालंदा विष्विद्याले कहलाता था और बहुत धर्मावलंबियों की ही उसमें सबसे बड़ी भूमिका था तो अगर हम फिर से नालंदा विष्विद्याले को रिवाइब करने जा रहे हैं तो यहाँ इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि दुनिया में जितने प्रकार के मत्वेद हैं कंफ्लिक्ट हैं तक्राव है उसको दूर करने के लिए वहाँ सिंटर बनना चाहिए तो इन सब चीजों पर यानि भगवान गुद्ध का जो विशार है अगर हम उस पर निरंतर चर्चा करेंगे और उसका जो वैग्जानिक पहलू है उस पर हम चर्चाज करते रहेंगे और कराएंगे तो मैं समझता हूँ इसका बहुत व्यापकसर पड़ेगा जिनको जो मर्जी उस धर्म का पालम करे लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि चाहे हम किसी धर्म का पालम करें जो दूसरे धर्मा वो लंबी है दूसरे धर्म के उनके प्रती भी हमारे मन में सम्मान का भाव होना चाहिए यह सबसे बड़ी चीज़ और यह सबसे बड़ा संदेश इस बोध गया से निकल सकता है इसका एक संदेश जाना चाहिए और उसके साथ इस प्रकार के संवाब का आयोजन होना चाहिए कि लोग भगवान गुद्ध की मूल बातों को समझें और भी मंदिर है क्यों इसलिए कि यही पर वो बहुत ही प्रिक्ष जिशू कामनाई दी और अपना अशिर्वाद हम सबको प्रदान किया अधे अम नीचे जाकर स्थान कहें करेंगे और सभी इबारी से आपके बीच बुलाऊंगी जी हां आज के सांस्कुतिक कारिक्रम का आवाज हम बहुत ही तेहे जिनको सुनने के लिए आप सभी वैसे तो समी कलाकार हमारे लिए खास है जाहे वो स्थान्य कलाकार हो चाहे वो राष्टिय तरके कलाकार हो जी हां देज़ा को बहुत महाट सभी है सांस्कुतिक कारिक्रम किया मैं भूजाका लोल्हाच प्राइव करिंगा अरा य". मैंने ब्हु कर दिक हरो थात्रान प्राइव थीती है doga वहाई प्राइवा एन स्छ फेर एक द्रश्श कालिफ followed by love and at last our main attraction this evening Bollywood singer Mohit Chava हमारे अंतराश्ये कलाकार अंतराश्ये टुप अवा भी कुछ और प्रस्तुतिया होंगी आज हमारे कई कलाकार लफस्टब का अध्मीते दिन कल की खास प्रस्तुतियां क्लासिकल फ्यूजन की प्रस्तुति की जाएगी झाल्ये कि लामारे कовал कुछ वाँ की माँ धान्या वाँ मु की गाल्ये की जाएगी ऑाँ हादी हाओ ताह भोलो आहा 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 हुआ ऑर सक्फ़ा कना मुल्य कर सकतर ही पार मह Come Come Fire कर दो कर दो दिशा दिशा में लोक रंग का दिशा दिशा में लोक रंग का तार तार है मैंका मैंका सुन्दी माती का बिरार है दिशा दिशा में लोक रंग का तार तार है मैंका मैंका सुन्दी माती का बिरार है लोक रंग का दिशा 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 दिशास हके मैंका मैंका सुन्दी माती का बिराइ मारा दूब के मान चुच्च का जो दो दाया वही जहाँ पर लोग कंप की नहीं दाया अब कारी तरह की दूब की दिख्दार वही जहाँ वही जहाँ पर लोग की दिख्दार वही जहाँ विया शोर का स्तंदुर बनानी की आदगार है मेरा मेरा सुमी माची का जिहार है मेरा मेरा सुमी माची का जिहार है थितर भकपर बनानी की दिख्दार वही मैंदीक श्मील सेब वही जहाँ झाय की दिख्दार वैंदीक स्तंदें मेरा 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 आजी कुझ पे आलहा उदर के अफसा में आजी कुझ पे आजी कुझ पे आ, आजी कुझ पे आजे। में उड़ाता गुला, आहे बाबु कुवरा सिंगा देगा वापा हादू ए रहा ही तब ऑंणी पहाई दी है रामा सैया घरवा। लोगावात पाहे लादूना ही मिया रामा सैया घरवा। आपिता वानुनिका हाई दिये रावाए साया धारवा लोगा बाता हेला तुला योगी नाजी की ताथी नाजी की ताथी नाजी की ताथी ताथे की ताथी नाजी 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 की ताथी नाज कुई को पकपार जेखे जे लेडिक तुमार मीजीजी साही आधिक' मंशायरं दिख्जाओं जब भुद लग्शायरं दिख्जाओं जब भुद रुद नंशायरं दिख्जाओं महावीर के चर्णों से पावन वैशाली तपोपूर है वो दिविक्ष की डाली डाली महावीर के चर्णों से पावन वैशाली तपोपूर है वो दिविक्ष की डाली डाली गुरु आई ही लो मलते की आपदारे रहे रहे महावीर के चर्णों से पावन वैशाली तपोपूर है वो दिविक्ष की डाली महावीर के चर्णों से पावन वैशाली डाली महावीर के चर्णों से पावन वैशाली डाली महावीर के चर्णों से पावन वैशाली डाली सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातल में है हमरे शहीदों की रादों का ने मतार है मैंगा मैंगा सूंदी मादी का भी ख़र है आ, आ, आ देश अटनका जिंद्रे मुआमस्तकुचा मैंगा मैंगा भी ख़र entire कर दो तुम्हु की दिलों में सिर्क प्यारो और रहे जाती मरमता न तुई शर्क बसारो कि तुम दान के पास बाद चमर के हर सिकारो वश्य ने जड़े तुनी हो वक्त की फुगारो मेहका मेहका सोर्मी माधी का बिहान है कर दो झाल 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 हुआ है कर दो लास मी कि यूफ जो कि यूब कि यूद बई वा कि यूद एक्ट सक जद साइब को झीज जएग रिड़ जे टाहिप इस बाल आट आट इसाइब कि यूद दिद एक्ट का जा एक भाल अजल में टुछांगा। ज्सक्राइब के दूब कर्धा है